Again a very good day to all of you. आज है दो सितंबर 2022, शुक्रवार का दिन है और आज का एनालिसिस हम स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो इमेज आप आपकी स्क्रीन के सामने देख पा रहे हैं वो दो इमेज है। एक तो है गणेश जी की इमेज जिसमें कि इनको कोकोनट्स के थ्रू बनाया गया है, सत्रह हज़ार कोकोनट्स को यूटिलाइज किया गया है इनकी इस मूर्ति को बनाने में। तो एक तरह से काफ़ी अट्रैक्टिंग है, काफ़ी इको फ्रेंडली है, लोग काफ़ी प्रेस कर रहे हैं इसको। वहीं पर दूसरी जो इमेज है आपके सामने वो है लक्ष्मण नरसिम्हन की, और जो ये हैं ये सीईओ बन गए हैं स्टारबक्स के, नए सीईओ हैं ये स्टारबक्स के। तो अब हम एक्चुअल हमारा एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो आपके सामने न्यूज़ है आप जो देख पा रहे हो वो कंसिस्टेंट जो रेवेन्यू है ना, मतलब जीएसटी का जो कलेक्शन है काफ़ी अच्छा जा रहा है इस टाइम पे। और बताया जा रहा है कि 1.44 लाख करोड़ का कलेक्शन अगस्त के अंदर हुआ है जीएसटी में, जो कि पिछले तीन महीने में हालांकि सबसे कम है, ठीक है, मतलब लास्ट थ्री मंथ के अंदर ये कम है जो कलेक्शन है, was a three month low, three month low तो मतलब तीन महीने में ये, यदि तीन महीने का इसका पूरा एक साइकिल बनाते हैं तो सबसे कम है, लेकिन फिर भी काफ़ी ठीक है और काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक है। इंडिया के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं fastest increase in the production and काफ़ी सारे नए ऑर्डर आ रहे हैं और काफ़ी सारा मतलब कि जीएसटी का कलेक्शन गवर्नमेंट को मिल रहा है। यदि आप देखो यहाँ से तो देखो कलेक्शन कितना बेहतरीन हो गया है, ये ऑलमोस्ट वन लाख करोड़ को ऑलवेज, मतलब वन लाख करोड़ की तो हम बात करें तो यहीं से कंटिन्यूसली ये ब्रेक करता हुआ जा रहा है इस सर्किट को, और काफ़ी अच्छा कलेक्शन है जीएसटी का इस टाइम पे। तो ये डेफिनेटली स्ट्रेंथन करेगा हमारी इकोनॉमी को। तो इसमें आगे बता रखा है कि GST revenues crosses cross the one point four lakh crore mark again, तो एक पॉइंट चार लाख करोड़ के मार्क को अगेन क्रॉस कर दिया है। फॉर your kind information मैं आपको बता दूँ, आज से दो साल पहले हम जाके देखते हैं तो हमारे यहाँ पे जो टैक्स कलेक्शन का कुछ ऑर्डर इस तरह से मैं बता सकता हूँ कि ऑलमोस्टली सेवन लाख करोड़ का हमारा कलेक्शन हुआ करता था इनकम टैक्स का, सेवन लाख करोड़ के आसपास ही हमारा कलेक्शन था कॉर्पोरेट टैक्स का, और सेवन लाख करोड़ के आसपास का ही हमारा जीएसटी का कलेक्शन था। आज से दो साल पहले आप जाके देखते हैं तो इस तरह से हमारा इन दोनों तीनों टैक्सेस के थ्रू कलेक्शन जो पूरा हो रहा था twenty one to twenty two lakh crore के आसपास का जा रहा था। अब यदि आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो कि one point four lakh crore one month का कलेक्शन हो रहा है जीएसटी का। यदि इसको मैं वन लाख करोड़ भी मान लूँ ऑलमोस्टली, यदि एवरेज लेके, मतलब बहुत कम मान रहा हूँ मैं एस्टिमेशन हालांकि, तो अभी ये बारह लाख करोड़ को क्रॉस कर रहा है, तो डेफिनेटली बारह से तेरह लाख करोड़ को इन ईयर ये क्रॉस करेगा ही, है ना। तो in that situation seven lakh crore से क्वांटम जंप है ये, इतना कलेक्शन का हो जाना, ऑलमोस्ट जीएसटी का कलेक्शन डबल हो जाने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छा है हमारी इकोनॉमी के लिए और काफ़ी ठीक रहेगा हमारे बजट के लिए भी। फिस्कल डेफिसिट वगैरह सब चीज़ों की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने में वाइटल रोल प्ले कर सकता है और काफ़ी ठीक अभी जीएसटी कलेक्शन जा रहा है। अब यदि हम बात करें कि जीएसटी कलेक्शन इतना क्यों हो रहा है तो उसके काफ़ी मल्टीपल रीजन्स है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये समझना होगा कि स्टार्टिंग में जब जीएसटी आया था तो इस जीएसटी के साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। लाइक एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से जीएसटी को रोल आउट किया गया, तब जीएसटी का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था और जीएसटी एन नेटवर्क था और इन्फोसिस को काफ़ी कुछ हैंड ओवर किया गया था, तो स्टार्टिंग में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी पूरे सिस्टम के अंदर और एकदम मतलब कि वाटर प्रूफ और सिस्टम नहीं था, लीकेजेज भी थे, इनवॉइस मैचिंग नहीं हो पा रही थी, ब्रॉड नहीं था बेस जो था, और काफ़ी सारे जो आइटम्स थे वो भी जीएसटी के अंदर इंक्लूड नहीं किए गए थे। अभी ऑलमोस्टली काफ़ी ज़्यादा आइटम्स और जो बेस है उसको काफ़ी ब्रॉड कर दिया गया है, नेटवर्क को भी काफ़ी सॉलिड कर दिया गया है, लीकेज को कम कर दिया गया है, और सभी चीज़ों की वजह से अब आप देख पा रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन अब जीएसटी का पॉसिबल हो पा रहा है। लेकिन इसको दो तीन साल पहले से भी किया जा सकता था और काफ़ी हद तक रेवेन्यू जो जनरेशन गवर्नमेंट कर सकती थी, लेकिन कुछ लैक्यूना होने की वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर में और ऐसा नहीं हो पाया।
तो ये देश की क्षति हुई है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं है, लेकिन अभी चीज़ें इंप्रूव होने लगी हैं, ठीक होने लगी हैं और ये इंडियन इकोनॉमी के लिए काफ़ी बेटर है, काफ़ी अच्छा है। तो हम देख लेते हैं जीएसटी रेवेन्यूज क्रॉस जो एक पॉइंट चार लाख करोड़ को क्रॉस कर गए हैं, उसके रिगार्डिंग आगे क्या बता रखा है। तो इस बार का जो जीएसटी कलेक्शन रहा है वो वन एक करोड़ तियालीस हज़ार छः सौ बारह करोड़ का रहा है, ठीक है, एक लाख तियालीस हज़ार छः सौ बारह करोड़ का रहा है, सॉरी, है ना। तो इसको almost one point four four crore आप बोल सकते हो। अब इसमें यदि हम देखना चाहें आगे जाके तो इतनी इंपॉर्टेंट हमारे लिए कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं, और इंडियन जो मैन्युफैक्चरर है काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक नजर आ रहे हैं यहाँ पे। एक परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स होता है पीएमआई, तो पीएमआई अभी काफ़ी ठीक ठाक चल रहा है, है ना। और PMI moderate slightly to fifteen six point two in August from fifty six point four in July. तो इस तरह से ये moderated slightly to fifty six point two हो। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि परचेजिंग जो मैनेजर इंडेक्स जो है पीएमआई किस चीज़ को इंडिकेट करता है, है ना, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम चलते हैं। तो ये न्यूज़ है झारखंड लीडर्स मीट गवर्नर। तो हमारे लिए काम का क्या है इसके अंदर, तो हमारे लिए गवर्नर की जो पोजीशन है वो यहाँ पे काम की है। उसके अलावा हम देख लेते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसमें इस टाइम पे मतलब बीजेपी जो है उनके लीडर्स बोल रहे हैं कि इसको सोरेन जी को कि आप मॉरल ग्राउंड के ऊपर मतलब एक तरह से अपना इस्तीफ़ा दे दीजिए, क्योंकि आपने जो स्टोन माइनिंग वगैरह जो अपना आपका जब टेन्योर चल रहा था तब अपने आप को दी थी, तो उसमें आपने ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को यूटिलाइज, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मिस मतलब ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में थे आप उस टाइम पे, दैट्स वाई आपको क्या करना है, मोरल ग्राउंड के ऊपर क्या करना है, मोरल ग्राउंड के अंदर क्विट, मोरल ग्राउंड के ऊपर क्विट कर देना है आपको एक तरह से, ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये हो गई आपकी न्यूज़ जो है वो। अब हम इसके रिगार्डिंग गवर्नर को देख लेते हैं, गवर्नर की पोजीशन क्या है, गवर्नर की पोस्ट को। Governor's appointment, his power and everything related to the office of the governor has been discussed under article 153 to article 162 of Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल एक सौ तिरपन से एक सौ बासठ तक गवर्नर की बात की गई है। और गवर्नर का जो रोल होता है वो सिमिलर प्रेसिडेंट के ही होता है, जैसे प्रेसिडेंट जो पार्लियामेंट के लिए काफ़ी चीज़ें करते हैं वैसे गवर्नर करते हैं, बट वो स्टेट के अंदर करते हैं, है ना। और governor stand as executive head of the state, तो एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं स्टेट के गवर्नर जो होते हैं, और, और उनकी वर्किंग लाइफ प्रेसिडेंट की तरह ही होती है काफ़ी हद तक। और under the constitution of India the governing machinery is the same as that of the central government. तो इसमें बोला गया है कि गवर्नर के दो रोल होते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड के तौर पे क्या होता है, he is the constitutional head of the state bound by the advice of his council of ministers, ठीक है। तो पहली तो पहला रोल तो ये हो गया कि constitutional head of the state है, बाउंडेड है वो एक तरह से बाउंड है by the advice of his council of ministers. और दूसरा है function as vital link between the union government and the state government. तो this is all about governor. अब हम देखते हैं आईएमएफ ने, आईएमएफ ने अभी एक्सटेंड किया है dollar two point three nine billion का जो एक असिस्टेंस है वो श्रीलंका को। तो इंटरनेशनल जो मॉनेटरी फंड है has reached a staff level agreement with crisis hit Sri Lanka in first step before extending a two point nine billion loan package. तो ये असिस्टेंस नहीं है, एक तरीके का लोन पैकेज है, ठीक है। और that the fund has made contingent on assurance from the island nations creditors. तो ये इतना इन्होंने लोन देने की बात यहाँ पे की है, कुछ कंडीशंस भी रखी होंगी नो डाउट, ठीक है। उसको देख लेते हैं अभी हम।
वैसे इस न्यूज़ में इतना ही बताया गया है, तो ये आपको देख लेना। अब नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर चलते हैं। पोलैंड जो है अभी भी एक तरह से जर्मनी से डिमांड कर रहा है कि जो वॉर लड़ा गया था सेकंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है, उस सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर जो क्षति हमारी हुई है उसको आप पे कीजिए। और इसके रिगार्डिंग भी एक न्यूज़ है और उन्होंने बताया है लीडर्स ने अलग अलग एस्टिमेट वो निकाल रहे हैं और अभी मतलब one point three two trillion dollar जो होता है उसको ही एक तरह से बोल रहे हैं कि इतना लॉस हमारा हुआ था और आप पे कीजिए। लाइक इस यदि इस न्यूज़ के लिए हमको अब देख लेना है, थोड़ा मैप वगैरह को देख लेते हैं कि पोलैंड वगैरह कहाँ पे है, कौन सा स्टेटस, मतलब किस यूरोप के अंदर किस जगह पे पोलैंड है और जर्मनी वगैरह सबको देख लेते हैं थोड़ा। तो, तो देख सकते हो आप पोलैंड है, ये कैपिटल ऑफ पोलैंड हो ही गया, ठीक है। अब एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है जो कि आपको याद रखनी है, काफ़ी न्यूज़ में भी रही है इन दिनों में, लिथुआनिया और ये पोलैंड के बीच में ये जो एक जगह है बीच में, ठीक है, जिसे बोल सकते हो आप कलिनिनग्राड जो जगह है वो काफ़ी मतलब रशिया ने इसको ऑक्यूपाई किया हुआ है एक तरह से हम बोल सकते हैं। और इसके बारे में ध्यान रखना है क्योंकि आ सकती है इसकी पोजीशन जो है एग्जाम के अंदर, ठीक है। और इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट जगह है आप देख सकते हो यहाँ पे, इनको थोड़ा सा आप याद रख लेना, ठीक है। उसके अलावा जितना भी ये गल्फ़ है, गल्फ़ ऑफ जो है गन्स जो है उसको भी आपको याद रखना है। And this is all about like Poland. अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं पोजीशन क्या है पोलैंड की यूरोप के अंदर। तो this is the position of the Poland, है ना, अच्छे से आपको देखना है, ये पोजीशन ऑफ द पोलैंड है, इस जगह पे पोलैंड पड़ रहा है यूरोप के अंदर, ठीक है। और यदि जर्मनी की बात करें तो जर्मनी को भी हम देख सकते हैं। जर्मनी जो है वो ये कंट्री जर्मनी है ही। आपको पता है सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर जर्मनी ने पोलैंड पे हमला किया था एंड फिर फ्रांस पे हमला किया था एंड फिर रशिया पे भी हमला इन्होंने लॉन्च कर दिया था। तो उसी सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर ये डिमांड कर रहे हैं कुल मिला के कि अब हम आप हमको आप एक तरह से वापस प्रोवाइड कीजिए जो वहाँ पर हमारा नुकसान आपने किया था, उसी की डिमांड यहाँ पे चल रही है। अब नेक्स्ट जो हमारे सामने न्यूज़ है वो अमित शाह ने लॉन्च किया है ई आवास पोर्टल सी ए पी एफ के जवान्स के लिए। तो ये नया पोर्टल एक लॉन्च किया गया है। इसके थ्रू क्या किया जाएगा, residential quarters of the C A P F armed police forces जो है पर्सनल्स हैं उनको अलॉट किए जाएंगे। और इसके लिए C A P F e Awas start किया है, जिससे कास्ट सिस्टम जो प्रिवलेंट होता है अलॉटमेंट के अंदर रेजिडेंट रेजिडेंशियल जो क्वार्टर्स होते हैं वो खत्म हो जाएगा इसके थ्रू। और यहाँ पे बोला जा रहा है, मतलब अमित शाह जी बोल रहे हैं कि रेस्पॉन्सिबिलिटी है हमारी, जब हमारे जवान हमारे लिए हमारा प्रोटेक्शन कर रहे हैं नेशंस की बॉर्डर्स के ऊपर, तो हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम उनका पूरा ध्यान रखें, ठीक है, और उनकी पूरी केयर करें। तो यहाँ पे इसलिए C A P F e Awas portal launch किया गया है। अब हम देखते हैं बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर हैं वो विजिट करने वाली हैं इंडिया को, ठीक है। तो इनका नाम आपको काफ़ी अच्छे से पता है, शेख हसीना जी हैं जो वो विजिट करेंगी और काफ़ी सारे फंक्शंस में पार्ट लेंगी। उसमें से एक जो फंक्शन रहेगा वो, वो अजमेर शरीफ दरगाह पे भी जाएंगे। उसके अलावा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप है, मुजीब मुजीब स्कॉलरशिप है, ये किसको दी जाती है, कभी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम के अंदर कि मुजीब स्कॉलरशिप कौन सी कंट्री प्रोवाइड करती है और किस मतलब उसका कंटेक्स्ट क्या है। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि इनिशिएटिव है वो गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ठीक है। और इसमें क्या होता है, डिसेंडेंट्स जो हैं दो हज़ार इंडियन आर्मी आर्म फोर्सेज की, जिन्होंने कि अपनी जान दे दी, किसमें नाइनटीन सेवेंटी वन का जब वॉर चल रहा था, लिबरेशन का वॉर ऑफ बांग्लादेश, जब अपनी जान उन्होंने दे दी, उन लोगों के जो फैमिली के लोग हैं उनको ये स्कॉलरशिप काइंड ऑफ चीज़ प्रोवाइड की जाती है ना। तो this is like Mujib scholarship, तो वो ये भी प्रोवाइड करेंगी।
इसके अलावा भी बहुत सारी मीटिंगें वगैरह होंगी, बहुत कुछ प्लान किया गया है और बहुत सारा उनके साथ एक पूरा एक दल आएगा पूरा उनके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम इंडिया और बांग्लादेश के जो रिलेशनशिप्स हैं और इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो रिवर कमीशन वगैरह बने हुए हैं और जो डिस्प्यूट्स हैं और जो लैंड डिस्प्यूट्स हैं, उन सब हम उन सभी चीज़ों को हम थोड़ा बहुत देख लेते हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये देख लेते हैं कि कॉपरेशन के अंदर क्या हो रहा है इंडिया और बांग्लादेश के अंदर। तो डिफेंस कॉपरेशन में तो क्या होता है, जॉइंट एक्सरसाइज होती है हमारी आर्मी की जो जॉइंट एक्सरसाइज होती है हमारी, उसको बोलते हैं एक्सरसाइज संप्रीति। तो एक्सरसाइज संप्रीति काफ़ी फेमस एक्सरसाइज है और ऐसे ही एक्सरसाइज मिलन जो है वो नेवी की एक्सरसाइज है। तो इंडियन आर्मी और बांग्लादेश की आर्मी की जो एक्सरसाइज है उसे एक्सरसाइज संप्रीति बोलते हैं। वहीं पे इंडियन नेवी और बांग्लादेशी नेवी की जो एक्सरसाइज हो रही है उसको एक्सरसाइज मिलन बोला जा रहा है। कॉपरेशन ओवर द रिवर्स क्या है, तो इंडिया और बांग्लादेश शेयर करते हैं अराउंड 54 कॉमन रिवर्स हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, जो कि जॉइंटली जॉइंट रिवर कमीशन भी बनाया गया है 1972 के अंदर to maintain liaison between the two countries to maximise benefit from common river system. तो इनके बीच में 1972 में रिवर कमीशन भी बनाया रखा है और 54 कॉमन रिवर्स है हमारे बीच में, बीच हमारे बीच में इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। और बायलैटरल जो joint river commission JRC has been working since 1972 to maintain liaison between two countries. तो ये ध्यान रखना है आपको। थोड़ा और देख लेते हैं कॉपरेशन इन पावर सेक्टर में देखते हैं तो this has become one of the hallmarks of India and Bangladesh relations. Bangladesh is currently importing 1160 megawatt of power from India, इतना पावर इंपोर्ट कर रहा है बांग्लादेश इंडिया से। कॉपरेशन इन कनेक्टिविटी देखें तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है current affairs point of view से भी। बहुत country jointly inaugurated the newly restored rail link between. तो देखो हल्दीबारी है इंडिया के अंदर तो, और चिल्लाहाटी, चिल्लाहाटी है बांग्लादेश के अंदर। ये दोनों जो जगह हैं उनको रेल लिंक से कनेक्ट किया गया है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको। हल्दीबारी से चिल्लाहाटी, हल्दीबारी से Chilahati, Haldibari in India, Chilahati in Bangladesh, इन दोनों को सड़क से नहीं रेलवे से कनेक्ट किया गया है रेल लिंक से, और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो ये सब कुछ रहा है। और इसके अलावा इनलैंड वाटर ट्रांजिट ट्रेड जो है वो भी एक एग्रीमेंट साइन हुआ है, एक तरह से प्रोटोकॉल साइन हुआ है, ठीक है। तो इसको भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है, कभी आ सकता है क्वेश्चन तो आपको बता देना है। और हम थोड़ा सा देख लेते हैं डिस्प्यूट क्या क्या है इंडिया के और बांग्लादेश के बीच में। There should be efforts to resolve the pending issues concerning the sharing of the water, resolving continent shelf issue. तो कंटिनेंट शेल्फ इशू है हमारे बीच में बांग्लादेश की जो बे ऑफ बंगाल है उसमें, bringing down the border incident to zero और मैनेजिंग द मीडिया. तो ये सभी चीज़ें करने की कोशिश करनी है, यहाँ पे कॉपरेशन को बढ़ाना है, डिस्प्यूट्स को, इमर्जिंग डिस्प्यूट को दूर करने की कोशिश करनी है। और ये सभी डिस्प्यूट्स हैं एक्चुअली में, लाइक बे ऑफ बंगाल के अंदर जो आपका कंटिनेंटल शेल्फ का इशू चल रहा है, इसी तरह से आपका bringing down border incident to zero और managing the media and all that, ठीक है। Currently Bangladesh is an active partner of the Belt and Road Initiative, जो बी आर आई इनिशिएटिव है चाइना का, उसका एक्टिव पार्टनर है अभी बांग्लादेश, और दिल्ली ने उसको साइन नहीं किया है, दिल्ली ने उसको साइन नहीं किया है, तो ये भी एक है ना पॉइंट बनता है यहाँ पे। तो एडवर्स ये क्या है, इमर्जिंग डिस्प्यूट्स हैं ये। पहले हमने कॉपरेशन देख लिया, अब डिस्प्यूट देख लिया, और डिस्प्यूट को भी यदि हम रिजॉल्व कर लें कैसे भी करके जो हो पाए उनको, तो अच्छी बात रहेगी। कुछ एडवर्स पोजीशंस की बात बताई गई है यहाँ पे, इन सभी जगह का नाम आपको याद रखना है, कभी भी कुछ भी पूछा जा सकता है। जो adverse position pending segment along India, India और जो इंडो बांग्ला बॉर्डर है उसके बीच में जो पेंडिंग सेगमेंट्स हैं और जो जो एडवर्स पोजीशंस हैं उनको बता रखा है। लाइक बताते हैं जैसे वेस्ट बंगाल के अंदर ये साउथ बेरूबारी सेक्टर है, आपको बेरूबारी यूनियन वाला केस तो पता ही होगा 1960 वाला, ठीक है। ऐसे ही बेरूबारी सेक्टर है, साउथ बेरूबारी सेक्टर है ना। तो दाई खाता 56 ये जगह है कुछ, और ये आ सकते हैं कि किस किस के बीच में डिस्प्यूटेड है, या फिर ये जो एडवर्स पोजीशन जो है वो कौन कौन से देश के बीच में है, इंडिया नेपाल के बीच में है, इंडिया भूटान के बीच में, इंडिया बांग्लादेश के बीच में है। तो आपको ध्यान रखना है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में है, ठीक है। और भी बहुत सारे हैं, इन सभी के नाम आपको याद रखने हैं, ओके। त्रिपुरा के अंदर लाइक बता रहे हैं ये जो चंद्रनगर है, इसे बोलेंगे चंद्रनगर जो भी है, चंदन नगर, तो ये भी अपने आप में एक डिस्प्यूटेड या फिर एडवर्स पोजीशन है, आप बोल सकते हो एडवर्स पोजीशन है, this is also a adverse position. तो ये पेंडिंग सेगमेंट्स और एडवर्स पोजीशन है, इनको आपको याद रखना है। मेघालय के अंदर काफ़ी सारी जगह बताई गई है जो कि एडवर्स पोजीशन के अंदर बताई गई है, पेंडिंग सेगमेंट या फिर पेंडिंग सेगमेंट्स के अंदर बताई गई है, तो इनको भी आपको ध्यान रखना है। हम देखते हैं Vostok. Vostok 2022 begins in Russia with India China participating. तो एक एक्सरसाइज है, ठीक है। Indian army contingent comprising two troops from seven eight Gorkha Rifles in participating in multilateral. तो ये जो पूरा चल रहा है वोस्टॉक के अंदर कमांड एक्सरसाइज चल रही है, उसके अंदर पार्ट ले रहे हैं। तो अभी काफ़ी हद तक क्रिटिसाइज़ किया है अमेरिका ने इसको, तो हमने अपना पॉइंट स्टैंड अपना पॉइंट रख दिया है। हमारी जो मिनिस्ट्री है उसने क्या बोल दिया है उन्होंने साफ कि हमने मतलब कि काफ़ी लंबे टाइम से इन सब एक्सरसाइज को हम ले रहे हैं, M E A minister of external affairs ने बोला है, और इस वजह से हम इसमें पार्ट ले रहे हैं। तो इस एक्सरसाइज का आपको ध्यान रखना है, रशिया के अंदर कंडक्ट की जाती है, काफ़ी सारी कंट्रीज इसमें पार्ट लेती हैं और काफ़ी सारे ऑर्गेनाइजेशंस का भी इसमें रोल होता है, एंड वो आपको ध्यान रखना है। वोस्टॉक 2022 इंडिया ने पार्टिसिपेशन इसमें स्टार्ट किया है और यूएस ने इसको क्रिटिसाइज़ किया है, ठीक है। अब देखते हैं seven states call to centres crime portal. तो सेंटर का एक क्राइम पोर्टल है, ठीक है, जिसको क्राइम एक्ट बोला हुआ है। बहुत सारे स्टेट है उसको मैं अपने आप को अपडेट ही नहीं कर रहे हैं, मतलब इन्फॉर्मेशन अपनी तरफ से डाल ही नहीं रहे हैं। तो crime multi agency centre was launch in 2020 by Ministry of Home Affairs to share information on crime and criminal twenty four cross seven with various law enforcement agencies, ensure a seamless flow of the information among them. तो इसके लिए बुलाया गया और बोला गया कि सारे स्टेट्स अपडेट करेंगे अपना जो भी यहाँ पे क्राइम वगैरह वाली प्रॉब्लम चल रही है। तो एप्लीकेशन रन बाई किसके द्वारा की जाती है, एनसीआरबी के द्वारा की जाती है, और एम, एम होता है इसका हेल्प करने का, अर्ली डिटेंशन करना और prevention of the crime incident across the country. तो वेस्ट बंगाल हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, बिहार, छत्तीसगढ़, मिजोरम, ये काफ़ी सारे स्टेट्स हैं, इन्होंने अभी तक इसमें बिल्कुल भी पार्ट नहीं लिया है, ठीक है, और कुछ भी अपलोड नहीं किया है। उसके अलावा दिल्ली, असम और हरियाणा ने काफ़ी सारे केसेज अपलोड किए हैं। Maximum number of alert alerts जो हैं वो एक तरह से पोर्टल के ऊपर इन्होंने डाले हैं। तो this is all about centres crime portal, जिसमें कि काफ़ी स्टेट्स पार्ट नहीं ले रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास अब एक्सप्लेनर सेक्शन है, उसमें देखते हैं affecting the ban on single use plastic. तो जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसके ऊपर बैन हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा है, क्या वो इफेक्टिव है, क्या वो इफेक्टिव नहीं है, क्या वो बैन प्रॉपरली का वर्कआउट कर पाएगा, क्यों लगाए गए, कौन से लॉज है, कौन से नियम है, कौन से कानून है, ठीक है, वो सभी हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये ध्यान रखना है कि ministry of environment forest and climate change government of India ये सब चीज़ करेगी, नोटिफाइड भी करेगी इन सभी रूल्स को। और प्लास्टिक मैनेजमेंट अमेंडमेंट रूल्स 2021 में इनको क्या किया गया था, नोटिफाइड किया गया था 12 अगस्त 2021 को, ठीक है। किस स्पिरिट को ध्यान में रखते हुए, आज़ादी का अमृत महोत्सव की स्पिरिट को ध्यान में रखते हुए, और उसमें कोशिश की गई कि हम जितना भी लिटर्ड एंड अनमैनेज्ड प्लास्टिक है पॉल्यूशन, उन सभी को अब हम हटाएंगे यहाँ से, एक तरह से बोल सकते हैं। और सिंस 1 जुलाई 2022 से India has ban the manufacturing, 1 जुलाई 2022 इंडिया में बैन हो चुका है Manufacturing, import, stocking, distribution and sale and use of the single use plastic, ठीक है। Items with low utility high littering potential. तो सिंगल यूज प्लास्टिक क्या होता है कि हाई लिटरिंग पोटेंशियल होता है, लो यूटिलिटी होती है, इसे एक बार यूज में लिया जाता है ये, तो इस वजह से इसको सिंगल यूज प्लास्टिक बोलते हैं। India is party to the United Nations Environment Assembly, UNEA का इंडिया क्या है, पार्टी है। इसमें क्या है, 124 नेशंस हैं और इंडिया ने भी एक रेजोल्यूशन साइन किया है और लोगों का अटेंशन ड्रॉ किया है फ्यूचर के एग्रीमेंट्स की तरफ, जो कि legally binding for signatory to address the full cycle, full cycle of plastic from production to disposal को मतलब इसको रिजॉल्व करना है, इसके रिगार्डिंग है ना एग्रीमेंट वगैरह इंडिया ने भी क्या किया है, साइन किया है, ठीक है। तो sign resolution to draw up an agreement, तो रेजोल्यूशन पर साइन किया है to draw up an agreement, एक ड्रॉ अप करना है एग्रीमेंट, इसके लिए रेजोल्यूशन पर साइन किया है। Why are the single use plastic harmful क्यों है, ठीक है, तो आप सभी को पता है कि क्यों हार्मफुल होता है सिंगल यूज प्लास्टिक। तो पहली बात तो एनवायरनमेंट के ऊपर बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट ये क्रिएट करता है, और ये सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब है कि जिसको एक बार यूज में लिया जाता है और फिर वो एनवायरनमेंट के लिए अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाता है। और मतलब क्या किया जा रहा है, बहुत सारे आइटम्स हैं जो वो बैन किए गए हैं, ठीक है, जिसमें पूरी लिस्ट बताई गई है इसमें, ठीक है, तो जिसमें कि प्लास्टिक को यूज में नहीं लेना है। और जो PVC banners less than hundred micron, ये भी ध्यान रखना है आपको, इनको भी पीवीसी के जो बैनर्स है सौ माइक्रोन से कम के उन सबको बैन कर दिया गया है। What is the impact of the on environment, तो जो littered single use, littered single use plastic होता है वो एडवर्स इंपैक्ट क्रिएट करता है terrestrial as well as aquatic ecosystem के अंदर, आप सभी को पता है। तो सभी कंट्रियाँ इसकी वजह से प्रॉब्लम फेस करती है। और इंडिया है ना piloted resolution on single use plastic pollution, जो हमने भी बात कर ली थी कि पायलटेड रेजोल्यूशन इंडिया ने किया है। और India engage constructively with all members state to develop a consensus on resolution, वही रेजोल्यूशन की दोबारा बात चल रही है जो कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट असेंबली के अंदर लाया गया था और साइन किया गया था, उसी के रिगार्डिंग बात चल रही है। उसमें एग्रीमेंट पे बात करने की, एग्रीमेंट के ऊपर काम करने की बात चल रही है, एग्रीमेंट बनाने की बात चल रही है, ठीक है। हाउएवर इंडिया पहले कंट्री नहीं है जिसने कि क्या किया है, सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन किया है। Bangladesh become the first country to ban this plastic bags in 2002, ठीक है। न्यूजीलैंड ने भी प्लास्टिक बैन कर दिया गया जुलाई 2019 के अंदर। China has issued a ban in plastic bags in 2020 with a phased implementation, ठीक है। एज ऑफ जुलाई 2019 68 countries have plastic bag bans with varying degree of enforcement, ये ध्यान रखना है आपको, ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं ना। What are the plastic waste management rules in India, यदि इसकी बात की जाए तो दो इसमें क्या है, विद इफेक्ट फ्रॉम सितंबर कितना, 30 सितंबर 2021 से plastic waste management amendment rule 2021 prohibit करते हैं मैन्युफैक्चरिंग को, इंपोर्ट को, स्टॉकिंग को, डिस्ट्रीब्यूशन को, सेल को and use of the plastic carry bags whose thickness is less than 75 micron. ये आपको नंबर जो है याद रखना है, 75 माइक्रॉन से कम की जितनी भी चीज़ें हैं उनको सबको बैन करता है ये, जो हमारा 30 सितंबर 2021 से प्रभावी हो गया है plastic waste management amendment rules 2021। 75 micron से नीचे की सभी सिंगल जो यूज प्लास्टिक की जो पन्नियाँ वगैरह हैं, कैरिंग बैग है, सबको बैन करते हैं ये, ठीक है। और फ्रॉम दिसंबर, कितने दिसंबर से, 31 दिसंबर 2022 प्लास्टिक कैरी है ना, carry bags whose thickness is 120 micron. तो अब जो 31 दिसंबर 2022 से क्या हो जाएगा, 120 माइक्रोन से नीचे का कुछ भी है तो सब कुछ बैन है। Whose thickness is less than 120 microns will be banned, इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो पहले ये 50 था, फिर इसको 75 कर दिया गया, फिर फ्यूचर में इसको 120 कर देना है। तो ये आंकड़े आपको याद रखना है, एग्जाम में कंफ्यूज, कंफ्यूज कर सकता है एग्जामिनर आपको इन आंकड़ों में, तो इसको आपको याद रखना है थोड़ा।
ठीक है। In addition the Indian government has taken steps to promote innovation, create an ecosystem for accelerate adoption and availability of alternatives across the country. तो इनो मतलब क्या चल रहा है, इनोवेशन चल रहा है, रिसर्च चल रहा है कि किस तरह से अल्टरनेटिव्स को अपनाया जाए और किस तरह से मतलब इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते हुए प्लास्टिक के अल्टरनेटिव्स को लाया जाए। उसके लिए काफ़ी रिसर्च वगैरह और काफ़ी इनोवेशन वगैरह चल रहा है, प्रमोट कर रही है गवर्नमेंट इनोवेशन को। To ensure the effective enforcement of the ban, nation national and state level control rooms will be established. तो ये एस्टेब्लिश किए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखो सीपीसीबी के रिगार्डिंग बताया गया है, in an effort to empower citizens to help curb the plastic menace, ठीक है, the central public central pollution control board CPCB has launch a grievance redressal application भी इन्होंने लॉन्च की है सीपीसीबी ने। तो सीपीसीबी के बारे में, सीपीसीबी के बारे में भी आपको कुछ पता हो तो आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। अब एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, what is the role of the manufacturer. तो यहाँ पे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट वर्ड है EPR, extended producer responsibility, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हो उसको स्क्रैप करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी है, इसे बोलते हैं एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो in addition the ministry environment forest climate change notified the plastic waste management amendment rules 2022 on February 2022, ठीक है, 16 फरवरी 2022। इसके अलावा क्या किया है, extended producer responsibilities, responsibility of a producer to environment to environmentally sound management of the product until the end of the end of its life. The guidelines provided framework to strengthen the circular economy. देखो circular economy is a very good very important word. Circular economy क्या होती है, जिसमें कि आप प्रोडक्ट्स को वापस यूटिलाइज करते हो, सर्कुलर, उसे ही सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं, है ना। रीयूज करना चीज़ों को, रीमैन्युफैक्चर करना, ठीक है, या फिर अलग अलग स्केल्स पे उनको यूटिलाइज करना, सर्कुलर इकोनॉमी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका भी मतलब कि थोड़ा इस पर भी ध्यान दिया जा रहा है काफ़ी हद तक। तो दिस इज ऑल अबाउट। और इसमें क्या किया गया है, देखो दोबारा आप देखो, in addition ministry of environment forest and climate change notified the plastic management rule amendment rule 2022 में जो किए हैं, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात भी यहाँ पे आ गई है, आपको ये ध्यान रखना है। अब चैलेंज क्या क्या है, what are the what are the challenge, challenge क्या है, तो देखो सबसे पहली बात तो कि काफ़ी बार बैन किया गया है, बहुत सारे स्टेट्स ने इंडिया के अंदर बैन किया है, पर ये इफेक्टिवली कभी इंप्लीमेंट हो नहीं पाया क्योंकि वाइड स्प्रेड यूज है इसका, बहुत ज़्यादा यूज है इन आइटम्स का, ये पन्नी का, या फिर बोल सकते हैं कि प्लास्टिक की पन्नियों का काफ़ी ज़्यादा यूटिलाइजेशन है, तो बैग्स का, प्लास्टिक के बैग्स का, तो इस वजह से काफ़ी चैलेंज फेस होता है। तो ये चैलेंजेस अभी भी हैं। एक्चुअली में आप कैंपेन्स चलाने होंगे, सोशल कैंपेन्स, सोशल मीडिया के थ्रू आपको गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा लोगों के थिंकिंग प्रोसीजर को बदलना होगा, तब जाके ही चीज़ें तो काफ़ी हद तक एटीट्यूड को बदलने से, थिंकिंग प्रोसीजर को बदलने से ही बदल पाएंगी, है ना। अदरवाइज इनको चेंज करना काफ़ी टफ है। लेकिन आज मास मीडिया के थ्रू एंड, uh, सोशल मीडियाज़ के थ्रू ये सब पॉसिबल है कि आप काफ़ी हद तक एक right kind of the discourse public के अंदर सेट कर सकते हो और उनको एक तरह से मोरली मतलब कि करेक्ट कर सकते हो यहाँ पे कि वो पॉलीथीन को यूटिलाइज ना करे। तो वो चैलेंजेस को हम इस तरह से रिजॉल्व कर सकते हैं, है ना, और करना पड़ेगा इन फ्यूचर, और गवर्नमेंट उसके लिए काम भी कर रही है। What happening on research and development front, तो रिसर्च और डेवलपमेंट पर क्या चल रहा है, तो आपको पता है कि अल्टरनेटिव हमें ढूंढना होगा पॉलीथीन का, तो उसमें काफ़ी रिसर्च एंड डेवलपमेंट वगैरह किए जा रहे हैं और काफ़ी कोशिश की जा रही है कि, कि मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते हुए और कैसे भी करके अल्टरनेटिव निकाला जाए। उससे पहले इन्होंने लिखा रखा है कि the consumers need to be informed about the ban through advertisement, newspaper, TV commercial, on social media वगैरह, उसके बारे में बता रखा है। In order to find the sustainable alternative company need to invest in research and development. तो इसमें क्या क्या हो सकता है, तो इसमें बोल रहे हैं कि एग्जाम्पल के तौर पे कंपो कंपोस्टेबल एंड बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक वगैरह हो और अलग अलग टाइप की चीज़ों को आप डिस्कवरी करो, अल्टरनेटिव्स लेके आओ, तो वो सही रहेगा, है ना। तो this is all about like, like प्लास्टिक बैन के रिगार्डिंग, है ना। This is all about like plastic ban, जो कि हमने ये एडिटोरियल देख लिया है। Affecting the ban on the single use plastic, तो सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उसके रिगार्डिंग हमने ये बात पढ़ ली है, ये पूरा एक्सप्लेनर को देख लिया है। नेक्स्ट हमारे सामने है a revert to the mean, ठीक है। तो इसमें जो हमने अभी काफ़ी टाइम पहले नहीं, अभी एक दो एडिटोरियल पहले ही हमने जो काफ़ी सारे क्राइम्स को देखा था कि क्राइम्स क्या है, क्राइम का स्टेटस क्या है, सुसाइड्स वगैरह का स्टेटस क्या है इंडिया के अंदर, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे बात चल रही है। Revert to the mean, increase increase in the violent crimes suicides in दो हज़ार इक्कीस point to direct consequences of pandemic. तो इसमें क्या लिखा हुआ है वो देख लेते हैं हम। तो इसमें बताया जा रहा है कि देखो, आपको मैंने उस टाइम भी बताया था पिछले वाले एनालिसिस के अंदर कि 2020 के अंदर और काफ़ी ज़्यादा पेंडेमिक वगैरह होने की वजह से क्राइम रेट्स वगैरह डाउन हुई थी, लेकिन फिर दोबारा से काफ़ी हद तक बढ़ने लगी है। और बोला गया कि crime in India release by NCRB जो रिपोर्ट है उसके अंदर काफ़ी चीज़ें बताई गई, जिसमें बताया गया कि registration in the violent crime such as rape, kidnapping, atrocities against the children, robberies and murders increase in 2022 the level set before the pandemic in comparison to drop in 2020 according to annual report of NCRB. ये बताया जा रहा है यहाँ पे, है ना। अभी different different kinds of the आंकड़े यहाँ पे दिए गए हैं, वेरियस काइंड ऑफ द आंकड़े, बहुत सारा स्टेटस बताया गया है कि क्या क्या कहाँ चल रहा है, कौन सा सेक्शन वल्नरेबल है, कौन सा सेक्शन वल्नरेबल नहीं है, ज़्यादा इंपैक्ट किसके ऊपर पड़ रहा है, सुसाइड्स कौन ज़्यादा कर रहे हैं, फैमिली क्राइम्स कितने बढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पे पता रखा है कि क्रुएल्टी बाई हस्बैंड और his relatives constituted thirty one point eight percent of the crime against the women, है ना। अब from thirty two point two percent in दो हज़ार बीस में था, तो ये बढ़ गया है कुल मिला के काफ़ी हद तक, ठीक है। तो क्रुएल्टी बाई ये सब चीज़ें काफ़ी सारे आंकड़े यहाँ पे दिखाए गए हैं ना, इनमें से काफ़ी आंकड़े आप यूटिलाइज कर सकते हो आपके आंसर राइटिंग के अंदर, है ना। और ये जो एनसीआरबी की रिपोर्ट आई है उसमें भी बताई गई है, गया है कि ये भी बताया गया है, क्या क्या बताया गया है, the report also revealed that the suicide rate in the population in दो हज़ार इक्कीस twelve per one lakh people was highest in the last five year. तो बारह एक लाख लोगों में सुसाइड की रेट रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा रही है पिछले कितने सालों में, पाँच सालों में। Domestic problems, illness were reported as the main, जो ये रहे हैं वो मेन रीजन रहे हैं क्या सुसाइड करने के, with most victims being daily wage earners, जिसमें ज़्यादातर जो विक्टिम रहे हैं वो डेली वेज अर्नर्स रहे हैं और हाउस वाइफ हाउस वाइफ रही हैं ना। Revealing the severity of the pandemic and its indirect consequences on people. तो ये क्या दिखा रहा है एक तरीके से कि पेंडेमिक कितना सीवियर था और उसके इनडायरेक्ट इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेज है कि इस तरीके की चीज़ें हो रही है ना, ये सब इनडायरेक्ट कॉन्सिक्वेंसेज है पेंडेमिक के, ओके। और इसमें दिखाया गया है कि बाद में 5.9% jump in the case registered at the cyber crime over 2020 also indicates increasing the use of the digital devices and related challenges. This increase was more so in rural areas as cyber crime in metropolitan cities. तो मतलब रूरल एरियाज के अंदर ज़्यादा हुआ है ये सब कुछ जो साइबर क्राइम वगैरह है। तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ है ना with population more than two million people registered a decline of eight point three percent. तो मतलब कि जहाँ पे कि एक्चुअली में कि अर्बन सिटीज़ के अंदर तो इसके अंदर डिक्लाइन हुआ है, वहीं पे रूरल सिटीज़ के रूरल एरियाज़ के अंदर ये ज़्यादा हुआ है, ठीक है। मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में तो ये कम हुआ है, वहीं पे रूरल एरियाज़ के अंदर साइबर क्राइम ज़्यादा हो रहा है, एक तरह से हम बोल सकते हैं ना।
तो ये हमारा हो गया है। अब हम देखते हैं न्यूज इन नंबर्स देख लेते हैं थोड़ा सा। तो केस अगेंस्ट स्टेट, तो केसेज अगेंस्ट स्टेट क्या होता है? तो आपके जो different kind of the cases होते हैं, लाइक उआपा का केस होता है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट होता है, सेडिशन होता है, ये सभी जो चीज़ें होती हैं वो क्या होता है, केसेज अगेंस्ट स्टेट स्टेट होते हैं। तो बताते हैं five one six four number of the cases of offence lodge against the state in India, पाँच हज़ार एक सौ चौंसठ केस रजिस्टर किए गए हैं against the state in India, है ना, including those under the sedition, official secrets secrets act and unlawful UAPA के अंदर, according to the NCRB. The cases showed a decline in दो हज़ार इक्कीस when compare to दो हज़ार बीस एंड दो हज़ार उन्नीस। तो दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस में बीस के अंदर आंकड़े कितने थे? तो जहाँ पे कि दो हज़ार उन्नीस के अंदर आंकड़ा था सेवन सिक्स फाइव सिक्स और दो हज़ार बीस के अंदर आंकड़ा था फाइव सिक्स वन थ्री। अब की बार अब जो आंकड़ा है इस बार जो रहा है वो रहा है फाइव वन सिक्स फोर, ठीक है। तो इस तरह से काफ़ी कमी आई है आंकड़ों के अंदर, ये बताया जा रहा है। काफ़ी कमी तो नहीं है लेकिन कमी आई है, ठीक है। Moreover eight six double zero मतलब छियासी सौ such pending cases investigation were carried forward from last year, ठीक है। तो ये बताया गया है कुल मिला के केसेज अगेंस्ट स्टेट की बात की गई है, केसेज अगेंस्ट स्टेट का क्या स्टेटस है, ठीक है। अब देखते हैं अगला ओवर फिफ्टी थाउजेंड केसेस। तो ये कौन से केसेज है? The number of the monkey pox cases काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं, recorded in the global outbreak, the latest W H O figures showed. तो ये दिखा रहे हैं लेटेस्ट जो डब्ल्यू एच ओ फिगर्स है कि पचास हज़ार से ज़्यादा केस हो चुके हैं। तो the transmission is slowing in the virus hotspots of Europe and U S. The UN agency which declare the outbreak a global public health emergency on July twenty four said sixteen deaths were reported this year, ठीक है। तो ये ऐसा बताया गया है इसके बारे में। ये जो हमारा मनी मंकी पॉक्स है सॉरी, उसके बारे में हमने देख लिया। अब हमने ये पहले भी देख रहा था कि श्रीलंका को काफ़ी टू पॉइंट नाइन बिलियन का एक तरीके से असिस्टेंस प्रोवाइड किया जा रहा है। इसकी कंडीशंस की हम बात कर रहे थे तो वो देख लेते हैं क्या है। तो two point nine billion the amount of the International Monetary Fund agree to provide Sri Lanka as a loan over four years under a preliminary agreement to help the crisis hit country, the global lender announced. तो ये ग्लोबल जो लेंडर है उन्होंने ये अनाउंस किया है। The I M F and the Sri Lankan authorities have reached a staff level agreement to support Sri Lankan Sri Lanka's economic policies, 48 month agreement under the extended fund facility. ये सारी बातें हैं। बाद में हम देख लेते हैं कि ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट न्यूज, आप इसको साइड कर सकते हो, है ना। 2.7 in crore the number of the social post in India against which technology conglomerate Meta took action in July. तो इतनी सारी पोस्टों के, के विरुद्ध एक्शन लिया गया है एक तरह से मेटा के द्वारा, जो कि फेसबुक था पहले नाम, है ना। द कंपनी सेड इट्स, तो इसमें भी काफ़ी सारी और भी आ जाती हैं लाइक इंस्टाग्राम, फेसबुक सब आ जाते हैं, है ना। तो the company said it its monthly transparency report the company took action against 2.5 crore post on Facebook and 20 lakh post on Instagram to comply with information technology. जो हमारे क्या आए हैं रूल्स आए हैं, intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021, ठीक है। तो on Facebook action was taken against 1.73 crore spam content followed by 27 crore post related to adult nudity and sexual activity. तो ये मतलब इतनी पोस्टें हटाई गई है, उसके रिगार्डिंग ये बात बताई गई है। तो इस तरह से आज का एनालिसिस हमारा पूरा होता है, समाप्त होता है। और अब हम आज का जो है प्रीलिम्स बूस्टर सेशन स्टार्ट करते हैं।
आज की प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज में एस एन टी के कुछ फर्दर कंसेप्ट्स को हम देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख रहे हैं सन साइकिल को। तो इसमें बताया गया है sun is a massive electrically charge ball of heated gas. Sun काफ़ी मैसिव इलेक्ट्रिकली चार्ज बॉल है एक हीटेड गैसेस की। When this charge gas travels it creates a strong magnetic field. तो आपको पता है कि चार्ज जब भी ट्रैवल करता है तो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, बनाता है। तो वैसे इसमें भी मैग्नेटिक फील्ड बनती है और जो मैग्नेटिक फील्ड होती है जो कि सन से पास होती है through a cycle known as the solar cycle. तो the magnetic field of the sun passes through a cycle. तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड है सन की जो कि पूरी साइकिल को फॉलो करती है तो उसे बोला जाता है सोलर साइकिल। अब देखते हैं सोलर साइकिल के बारे में कि हम क्या है सोलर साइकिल। तो बताते हैं इसमें कि मैग्नेटिक फील्ड जो होती है टोटली टर्न हो जाती है, पूरी तरह से बदल जाती है ग्यारह साल के अंदर सन के अंदर, सन्स मैग्नेटिक फील्ड। उसका जो नॉर्थ पोल होता है वो साउथ हो जाता है, साउथ नॉर्थ हो जाता है। तो north and south poles sun will transfer transfer location as result of this. After that it takes another year eleven years लगते हैं, फिर दोबारा फिर दोबारा नॉर्थ एंड साउथ अपनी डायरेक्शन बदल लेते हैं। तो ऐसा चलता रहता है। As the magnetic field change, जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड बदलती है so does the amount of the activity on the sun surface. तो उसके साथ साथ सन के सरफेस पे होने वाली एक्टिविटीज भी बदलती हैं। अभी काफ़ी अच्छे से हम देखते हैं सन साइकिल कैसे परफॉर्म करती है। ठीक है, सन की जो साइकिल होती है वो कैसे सन की सोलर साइकिल परफॉर्म करती है उसको हम देखते हैं। तो इसमें देखते हैं one way to track the solar cycle by counting the number of sun spots. तो सन स्पॉट्स को काउंट करते हुए हम एक तरीके से क्या कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं सोलर साइकिल को। The beginning of a solar cycle is solar minimum. जब सोलर साइकिल स्टार्ट हो रही होती है तो उसे सोलर मिनिमम बोलते हैं। और when the sun has least sun spots, मतलब जब कम सन स्पॉट्स होते हैं सन के ऊपर, या फिर जब स्टार्टिंग हो रही है सोलर साइकिल की तो उसे सोलर मिनिमम बोलेंगे। ओवर द टाइम जैसे जैसे टाइम गुजरता है, ओवर टाइम क्या होता है, फिर बाद में solar activity and the number of sun spots जो होता है वो इंक्रीज करते हैं। तो आप यहाँ पे देखना इमेज के अंदर, तो देखो यहाँ पे इस इमेज के अंदर आप देख सकते हो 1996 में सन को दिखाया, 1997 में दिखाया, 8 में और 2006 तक दिखाया। तो आप देखते हो यहाँ पे सन स्पॉट्स बहुत ज़्यादा कम है, मिनिमम सन स्पॉट्स हैं। अब सन स्पॉट्स बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, एक मैक्सिमम सन स्पॉट्स तक पहुंचते हैं, फिर दोबारा से कम होते हैं, कम होते हैं, कम होते हैं, कम होते हैं, कम होते हैं। इस तरह से पूरा सोलर साइकिल चलता है। तो ट्रैक किया जा सकता है सन स्पॉट्स के थ्रू, इसको एक तरह से हम बोल सकते हैं। यहाँ दिखा रखा है the middle of the solar cycle is the solar maximum. Solar cycle के जो मिडिल में जब चीज़ें आती है तो उसे सोलर मैक्सिमम बोलते हैं। देख लो यहाँ पे है आप, सबसे ज़्यादा सन स्पॉट्स यहाँ पे नजर आ रहे हैं आपको। और, और when the sun has the most sun spots, जब सबसे ज़्यादा सन स्पॉट सन के ऊपर होंगे तो उसे सोलर मैक्सिमम बोलेंगे। As the cycle ends it fades the back to the solar minimum and then a new cycle begins. तो फिर दोबारा नई साइकिल स्टार्ट हो जाती है। तो ये सब कुछ होता है इसके अंदर। तो जो sun spots are the areas, sun spots क्या होते हैं कभी पूछ लिया जाए तो sun spots are the areas with the strongest magnetic field. इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट मैग्नेटिक फील्ड होती है जो सन स्पॉट्स होते हैं उनके अंदर, ध्यान रखना, एक क्वेश्चन आ सकता है। And therefore a good indicator of solar activity, इसलिए सोलर एक्टिविटी के गुड इंडिकेटर होते हैं। अब इनका इन्फ्लुएंस अर्थ के ऊपर क्या होता है उसको देख लेते हैं। The appearance of dark sun spots lower the total luminosity of the sun only by about 0.15% at sun spot maximum. तो जब सन स्पॉट मैक्सिमम होता है, बहुत सारे सन स्पॉट सन के ऊपर होते हैं, तो इन दैट कंडीशन उसकी जो प्रकाशमिता होती है, ल्यूमिनोसिटी जो होती है सन की, वो डाउन हो जाती है, ज़्यादा डाउन नहीं होती है, 0.15% से डाउन हो जाती है। कहाँ पे? सन स्पॉट्स जब मैक्सिमम होता है तब। And thus the Variation of the sunlight has a negligible effect on earth climate. तो अर्थ के क्लाइमेट के ऊपर तो देखो इसका कोई ज़्यादा इंपैक्ट होता नहीं है, ठीक है। This activity can have effect on earth, लेकिन इस एक्टिविटी का जो पृथ्वी के ऊपर, अर्थ के ऊपर प्रभाव पड़ सकता है। For example eruption can cause light in the sky. तो मतलब इस सन स्पॉट से जो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस मैग्नेटिक फील्ड है जो वहाँ से इरप्ट हो रही है उन स्पॉट्स से, क्योंकि उन स्पॉट्स में मैग्नेटिक फील्ड काफ़ी हाई है, ठीक है, तो वहाँ से क्या हो सकता है, काफ़ी इंपैक्ट आ सकते हैं। उसमें क्या क्या इंपैक्ट हो सकते हैं, eruption can cause lights in the sky, sky के अंदर लाइट देखने को मिल सकती है आपकी, जिसे अरोरा बोलते हैं, ठीक है। और इंपैक्ट रेडियो कम्युनिकेशन को भी इंपैक्ट ये कर सकता है एकदम से इरप्शन जो होता है ये मैग्नेटिक फील्ड का एक तरह से, ठीक है। Extreme eruption can effect can even affect electricity grids on earth. यदि बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड का इरप्शन हो रहा है तो वो हमारे यहाँ के इलेक्ट्रिक ग्रिड्स को भी फेल कर सकता है। तो this is all about solar cycles, solar spots, और किस तरह से जो सोलर से आने वाली जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इंपैक्ट कर सकती है अर्थ को, और किस तरह से जो सन स्पॉट्स होते हैं वो एक तरह से हॉट स्पॉट बन जाते हैं फिर इसके लिए, मैग्नेटिक फील्ड के लिए, है ना, और फिर वो इरप्ट करते हैं मैग्नेटिक फील्ड को। ये सब इसमें बताया गया है। सोलर साइकिल कैसे परफॉर्म करती है, कैसे वर्कआउट करती है, कैसे वर्क करती है, वो पूरा हमने देख लिया है। तो इस तरह से हमारा ये कंसेप्ट जो है सन साइकिल वाला, सोलर साइकिल वाला, वो कंप्लीट हो गया है। अब हम एक नया कंसेप्ट देखते हैं साइंस एंड टेक में, जियोटेल। ये जियोटेल क्या होता है, तो देखो आपको अच्छे से समझना है। ये हमारी अर्थ है, यहाँ पे कहीं पे सन होगा, सन से सोलर विंड्स आ रही हैं, हमारी अर्थ की कुछ अपनी मैग्नेटिक फील्ड है, यहाँ से मैग्नेटिक ये जो वे सोलर विंड्स जो आ रही हैं, जो फ्लक्स जो आ रहा है एक तरह से, उसको अपोज करना चाहेगी हमारी यहाँ की जो मैग्नेटिक फील्ड है, और अपोज करके एक इस तरीके का एक जियोटेल क्रिएट करेगी। ये जियोटेल क्या है और अच्छे कॉम्प्रिहेंसिवली इसको हम देखते हैं, क्योंकि जियोटेल जैसे कंसेप्ट के आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो एक लोकेशन है स्पेस के अंदर where the finest observation may be made, जहाँ से फाइनेस्ट ऑब्जर्वेशन मेड किए जा सकते हैं, वो लोकेशन है स्पेस के अंदर। The zone exist as a result of suns and earth interactions, sun और अर्थ के इंटरेक्शंस की वजह से जोन एग्जिस्ट करता है। फॉर्मेशन ऑफ जियोटेल देखते हैं कैसे होता है। The solar wind is a continuous stream of charge particles emitted by the sun. तो इमिट किए जाते हैं, अर्थ की तरफ आते हैं, चार्ज पार्टिकल होते हैं, इसे सोलर विंड बोलते हैं। These particles are encased in sun's extended magnetic field, और मतलब एक्सटेंडेड मैग्नेटिक फील्ड हो जाती है सन की, ये सब बातें हैं। Magnetic field of the earth obstruct करती है सोलर की जो विंड है प्लाज्मा को, उसको ऑब्स्ट्रक्ट करती है हमारी मैग्नेटिक फील्ड। एक मैग्नेटिक एनवेलप इसकी वजह से क्या हो जाता है, अर्थ के चारों ओर आ जाता है इस इंटरेक्शन की वजह से। एनवेलप जो होता है वो स्क्वीज होता है फिर थोड़ा सा, ठीक है, on the earth side facing the sun into a zone about three to four times of the earth radius. तो देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा ये, तो ये देखो अर्थ की तरफ ये स्क्वीज हो रहा है और पीछे की तरफ फिर ये एक्सटेंड हो रहा है, एक तरह से हम देख पा रहे हैं जैसे इमेज के अंदर है ना, तो इसके बारे में ही बात चल रही है वहाँ पे। नाउ बोलते हैं on the other side the envelope is extended into a long tail. जो हमने देखा था कि लॉन्ग टेल के अंदर जो एनवेलप एक्सटेंड हो रहा है उसको देख लेते हैं। देखो ये लॉन्ग टेल जा रही है पूरी की पूरी, है ना, ये लॉन्ग टेल जा रही है पीछे की तरफ बढ़ती जा रही है, ये लॉन्ग टेल में एक्सटेंड हो रहा है पूरा का पूरा, ठीक है। तो हाँ, तो ये क्या होता है, जो इसे ही बोलते हैं हम geotail. And that reaches beyond the moon's orbit, जो मून्स के ऑर्बिट के बाहर भी चली जाती है। The moon travels through the geotail for, Around six days every twenty nine days. तो हर उनतीस दिनों में से छः दिन जियोटेल के अंदर से ट्रैवल करता है मून, ठीक है, उसको क्रॉस करता है छः दिन के अंदर, ऐसे बोल सकते हैं हम। तो देखो ये रहा हमारा मून और ये ट्रैवल कर रहा है और ये पूरा जियोटेल को क्रॉस कर रहा है, तो ये पूरा जो टाइम है वो सिक्स डेज बताया जा रहा है। तो कैसा भी क्वेश्चन यहाँ से कुछ बन सकता है जियोटेल के रिगार्डिंग, आपको ध्यान रखना है। इसका फॉर्मेशन होता है, इंटरेक्शन होता है जब अर्थ का और सन का, और जब मैग्नेटिक फील्ड अर्थ की जो होती है उनकी विंड को रोकती है और एक पूरा एनवेलप टाइप ऑफ क्रिएट हो जाता है अर्थ के चारों ओर, जो कि पीछे एक्सटेंड होता हुआ जाता है, और उसको पूरे एनवेलप को क्रॉस करने के अंदर जो टाइम लगता है हर उनतीस दिन में चंद्रमा को, मून को वो छः दिन लगते हैं। तो this is all about geotail. तो ये हमने कंसेप्ट काफ़ी बेहतरीन तरीके से जान लिया है। अब पल्सर्स देखते हैं क्या होते हैं पल्सर्स, हालांकि कोई इंपॉर्टेंट कंसेप्ट नहीं है पल्सर्स का, फिर भी देखते हैं इसको। Pulsar is a celestial phenomena that generate thousand of pulses per second of a radio wave, है ना, अदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। तो इसमें क्या बोला हुआ है, pulses are compact fast spinning neutrons stars that are left over when a big star burst. तो ये पल्सेज होती है जब एक स्टार बर्स्ट होता है तो उसमें न्यूट्रॉन्स स्टार्स होते हैं एक तरीके के जो फास्ट स्पिनिंग होते हैं वो रह जाते हैं, इनको पल्सेस बोलते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए है नहीं। हम सोलर इक्लिप्स को देख लेते हैं ज़्यादा बेहतरीन तरीके से, है ना, ये कंसेप्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो when the moon passes between the sun and the earth, जब जो मून होता है वो अर्थ और सन के बीच में आ जाता है तो इसमें सोलर इक्लिप्स होगा। ये सोलर इक्लिप्स अकर्स, तो सोलर इक्लिप्स होता है। The moon spots the sunlight form, तो इसमें क्या होता है, अर्थ तक रोक जाने से रोक, रोकता है एक तरह से हम बोल सकते हैं, स्टॉप्स करता है ना। क्या करता है, जो मून होता है सन की लाइट को अर्थ तक जाने से स्टॉप करता है। When this happen the planet is then bathed in the moon shadow, तो प्लेनेट मून की शेडो, मून की शेडो के अंदर आ जाता है। तो अकॉर्डिंग टू तीनों की लोकेशन के हिसाब से हम बोल सकते हैं different kinds of the solar eclipse होंगे। एक टोटल सोलर इक्लिप्स होता है, एक पार्शियल सोलर इक्लिप्स होता है, एक एनुलर सोलर इक्लिप्स होता है। और टोटल सोलर इक्लिप्स के अंदर क्या होगा, टोटल सोलर इक्लिप्स के अंदर, टोटल सोलर इक्लिप्स के अंदर हम बोल सकते हैं कि क्या होगा, एक तरह से कि हमारा सन, मून और अर्थ तीनों के तीनों परफेक्टली अलाइंड हो जाएंगे, तो that is total solar eclipse हो जाएगा। पार्शियल सोलर एक्लिप्स के अंदर क्या होगा, पार्शियल सोलर एक्लिप्स के अंदर एक तरह से हम बोल सकते हैं उसमें तो टोटली अलाइंड हो गए हैं टोटल सोलर एक्लिप्स के अंदर तो, और पार्शियल सोलर एक्लिप्स के अंदर वो परफेक्टली अलाइंड नहीं होते हैं, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ कि जहाँ पे टोटल सोलर एक्लिप्स के अंदर सन, मून और अर्थ है अलाइंड हो जाते हैं कि स्ट्रेट लाइन के अंदर, स्ट्रेट लाइन के अंदर अलाइंड हो जाते हैं टोटल सोलर एक्लिप्स के अंदर सन, मून एंड अर्थ। वहीं पे पार्शियल जो एक्लिप्स होता है सोलर एक्लिप्स, उसके अंदर परफेक्टली अलाइंड नहीं होते हैं वो। और अब फाइनली आता है हमारा एनुलर एक्लिप्स। तो एनुलर एक्लिप्स में क्या होता है वो देख लेते हैं। It is a form of the complete solar eclipse, ये कंप्लीट सोलर एक्लिप्स, एक्लिप्स का ही एक फॉर्म है, है ना, इसे एनुलर सोलर एक्लिप्स बोलते हैं। और ये कैसे डिफरेंस होता है टोटल एक्लिप्स से, टोटल सोलर एक्लिप्स से। It occurs when moon, when sun, moon and earth are all on the same plane, तो उनका प्लेन भी सेम होता है इस कंडीशन के अंदर, not just straight line, वो केवल स्ट्रेट लाइन में नहीं होता है, उनका प्लेन भी सेम होता है, ये आपको ध्यान रखना है। The moon must also be further, तो इसमें मून थोड़ा दूर होना चाहिए ऐसे इसके बनने के लिए, एनुलर एक्लिप्स के लिए। तो क्या होगा, in order for it to not entirely obscure, तो थोड़ा पूरी तरह से ऑब्सक्योर ना कर पाए सन की लाइट को, इसलिए थोड़ा सा दूर होना होगा। ऐसे में एक डिस्क बन जाएगी, sun disc resulting the narrow band of the light around the क्या हो जाएगा, मून के चारों तरफ आप एक रिंग नजर आएगी एक तरीके से आपको ना, और जो इसे बोलेंगे रिंग ऑफ फायर बोलेंगे, reveal the ring of fire as है ना, इस वजह से इस वाले इक्लिप्स को हम रिंग ऑफ फायर इक्लिप्स भी बोल देते हैं, ठीक है। तो ये एनुअल इक्लिप्स हो गया आपका। तो इस तरह से हमने तीनों काइंड ऑफ इक्लिप्स को भी देख लिया है, ठीक है। सोलर इक्लिप्स को हमने जियो टेल की बात कर ली है और जियो टेल के साथ में आज ही हमने सोलर साइकिल का कंसेप्ट भी बहुत अच्छे से बेहतरीन तरीके से समझ लिया है। इसी तरह से आगे भी हम प्रीलिम्स बूस्टर सीरीज में different different kinds of the concept को समझते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। धन्यवाद। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। धन्यवाद।